हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा tea time snacks की रेसिपी लेके आई हूँ और इस स्नैक्स की खास बात ये है कि आप इसे महीने भर तक स्टोर कर सकते हैं और 10 से 15 मिनट भी नहीं लगती इसको बनाने में। आप एक बार बना के रख दीजिए और एक महीने तक इसे इंजॉय कीजिए। तो क्या करना है, मैंने यहाँ एक कप मैदा लिया है। साथ ही यहाँ हम कलौंजी लेंगे। कलौंजी से बहुत ही अच्छा फ्लेवर हमारे स्नैक्स के अंदर आएगा, अगर है तो ज़रूर ही डालिएगा। साथ ही मैंने यहाँ अजवाइन ली है आधा चम्मच के करीब, छोटी वाली अजवाइन है ये। और नमक डाल देंगे थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग। आधा चम्मच ही मैंने नमक लिया है। और अब मोइन के लिए मैंने यहाँ ऑयल डाला है और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल ऐसे रगड़ रगड़ के अच्छे से पहले मिक्स करना है। उसके बाद हम नॉर्मल पानी से इसका डो रेडी करेंगे। डो ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से डो हमने रेडी करना है। ये ज़्यादा ना हार्ड है ना सॉफ्ट है। और आटा इसका गूँथ के हम ऊपर से थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और पाँच से दस मिनट का इसे रेस्ट दे देंगे ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। पाँच से दस मिनट हमारी हो चुकी है। जो मैदे का डो है हमारा अच्छे से सेट हो चुका है। अब बारी आती है इसको बेलने की। तो बेलना कैसे है, या तो आप नीचे ऑयल लगा सकते हैं, बेलन पे भी ऑयल लगा सकते हैं, या सूखा आटा आप स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा सूखा आटा इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ, मैदा इस पर स्प्रिंकल मैंने किया है। और अच्छे से इसे हम बिल्कुल पतली परत इसकी हम बेल लेंगे। जितना हो सके आप पतली परत ही बेलिएगा। ये देखिए बहुत ही ईजिली हमारी ये बेल रही है और बहुत ही अच्छा tea time snacks है ये दोस्तों, तो आप ज़रूर ही इसे ट्राई करना। बहुत जल्दी बन जाता है ये और खाने में भी लाजवाब है। ये देखिए मैंने पतला से इसे बेल लिया है और ऊपर से हम लगा देंगे ऑयल ऐसे ब्रश की सहायता से। ब्रश नहीं है तो आप हाथों से भी इसे ग्रीस कर सकते हैं। और ऊपर से थोड़ा सा और मैदा मैं स्प्रिंकल कर दूंगी, आप गेहूं का आटा भी स्प्रिंकल कर सकते हैं ताकि जो हम स्नैक्स बनाएं ना तो आपस में चिपके ना। ये देखिए हल्के से मैंने आटा इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया है और थोड़ा सा फैला दिया है। अब बारी आती है इसको फोल्ड करने की। तो ये देखिए कैसे मैं फोल्ड कर रही हूँ। एक लेयर मैंने फोल्ड कर दी, इसी के ऊपर हम दूसरी लेयर फोल्ड कर देंगे। तो सारी ही लेयर हमने एक दूसरे के ऊपर ऐसे फोल्ड करते जाना है। तो ये देखिए सारे हमने फोल्ड कर ली। हल्का सा बेलन इसके ऊपर चला देंगे, ज़्यादा टाइट प्रेस हमने नहीं करना, बस हल्का हल्का ही प्रेस करना है। जो साइड की बाउंड्रीज़ हैं उनको हम कट कर देंगे और बिल्कुल आधा आधा इंच पे हम ऐसे कट लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल आधा आधा इंच ही मैंने इसके ऊपर कट लगाया है। और ये देखिए बिल्कुल ऐसे लेयर वाला हमारा स्नैक्स बनके तैयार होगा। अब बताती हूँ आगे का प्रोसीजर, तलना कैसे है। डायरेक्ट ऐसे ही नहीं तलना, नहीं तो जो स्नैक्स है हमारा कच्चा रह जाएगा। ऑयल जब मीडियम हॉट हो जाए ना, ऐसे ऊपर से हीट आने लग जाए तभी इसको डालना है। और यहाँ गैस का फ्लेम हमने लो रखना है। लो फ्लेम पे इसे पकाएंगे ताकि जो लेयर है हमारी अंदर तक क्रिस्पी हो जाए अगर आप मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाएंगे ना तो बिल्कुल भी अंदर तक ये क्रिस्पी नहीं होगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो लो फ्लेम पे इसे क्रिस्पी होने तक ही पकाना है। ये देखिए बहुत ही अच्छा अंदर तक ये हमारा स्नैक्स है, क्रिस्पी हो चुका है, अंदर तक बिल्कुल पक चुका है। और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। बहुत ही अच्छा स्नैक्स है गाइस, इसे आप ज़रूर ही ट्राई कीजिएगा। 1 महीने तक आप स्टोर कर सकते हैं, चाय के साथ आप इसे ले सकते हैं। और अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।